राहुल जम्मु कश्मीर से हमारे साथ स्वागत है राहुल आपका हलो हाँ जी सवाल कीजिए मेरी एज ट्वेंटी एर्टा हलो मुझे स्टमक अलसर की प्राब्लम है थोड़ी ठीक है तुम मेरे को कुछ बिरेलो इलाज बताईया ठीक है जिदिकी बहुत इत्याज से जिद्दगी गुजारिए और खाना ऐसा खाईए कि आप आसानी से हज़म कर सकें एक तो ये इलाज है आदा इलाज ये है कि खाना आप बहुत तीज मिच मसालों का न खाएं बहार का न खाएं एक गरम पनी और दूद जो भी साथ में लेना चाहें ले सकते हैं दूद भी गरम हो गरम पानी भी हो एक सबसे अच्छा इलाज है कि बेल पत्थर जिसे कहते हैं या पत्थर बेल भी कहते हैं जिसका शर्बत भी गर्मी हो में खूब बिकता है तो इंग्लिश में कौवेट कहते हैं इसको खायें जब भी ताजा मिले तो इसे खाया करें और पानी जादा पिया करें ये एक अच्छा इलाज है और क्योंकि अब बेल पत्थर खतम हो गई है तो इसका मुरब्बा मिलता है मुरब्बा आप लीजे और एक कतला रोजाना सुबह निहार मुखाया करें तो आपको फायदा मुम्किन है अब हमारे साथ नेक्स्ट कॉलर है महराज शुसे स्वागत है आपका बावान मेरोड़ जी बताइए अपनी सवाल केजिए आपके जी फरमाईए जी आदाव फरमाईए क्या सवाल है आपका क्या सेवा है मेरा सवाल को दिनको शराब चोड़ना है दुबारा से दोर आईए एक बार आपको सर में दर्द है आपका सवाल हमें समझ में नहीं आया एक बार दुबारा से बताईए क्या जानना चाहते हैं मैं अकसर सुनाता हूँ कि कौन जाने मैं कदे में किसने कितनी पी मगर मैं कदा तो मेरी बस्ती के कई घर पी गया मैं कदा शराब खाने को कहते जिता दिए शराब का होंसला करिए छोडने का ये बहुत किम्ती है और कुछ लोग ऐसे भी शराब छोडते हैं कि एक शराब जैसी चीज़ आती है लेकिन नहीं होती वो सुकून होता है और वो है देखिए जैतून का सिरका लीजे और वैसे ही बोतल लीजे वैसे ही चकना उखना रखिए जो शराब पीने वाले चकते हैं ना कुछ ना कुछ खाते रहते हैं इसके दो तीन चमप एक गिलास पानी में डालिये ये बिल्कुल वैसे ही रंका होता है और इसको आप पीते रहेंगे आपको इतना सुकून मिलेगा आप बहकी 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 बाते नहीं करेंगे बलके आप होश वाली बाते करेंगे ये उतरता हो नशा है शराब जो चलता ऑना शहा होता वो नहीं है ये कोशिश Mask करके देखे ले आपको लुट हर आए जो जो शराब में आता है लेकिन यह आपको नुखसान नहीं देती आप इसे लिक्सार कर देख लें पीलिया, पीलिया से लीवर पर उसको एक इपक्ट पढ़ गया, तो फिर हमने दवाइद हुई ली उनकी, तो आपके इधर भी गए थे वो है ना इधर, लिबर्टी के पास जो आफिस है, प्लीनिक, तो आपके गए थे उन्होंने पी केर अडवाइज करी थी, तो बच्चे क लोगे वाइज को है, अभी उसको है, अभी उसको है, तो छोड़े नहीं, और अगर हरनिया है, तो फिर उसका शायद आपरेशन ही कराना पड़ेगा, और पी केर आप अभी तक वैसे फायदा हो जाना चाहिए थे, अगर थोड़ा सा रह गया तो और कुछ दिन भी आप इन में दे सकते हैं, पीकेर लीवर और पेट, एसी डिटी, कब्स, बावासीर और बहुत सारे मर्द के लिए है, जो इसकीन डिजीज के लिए बहुत अच्छी है, तो आप इन्हें देते रहे हैं, और छोड़ना नहीं क्योंकि क्रोनिक हो गया था उनको, इसलिए जादा टाइ से हमारे साथ, स्वागत है गुनगुन आपका, हलो, हाँ जी, बताएए क्या जानना चाहती है, क्या दिककत है आपकी मम्मी को, पिग्मेंटेशन है, पिग्मेंटेशन है, क्या उम्र आपकी मम्मी की, हठीएट होगी, अच्छा आप नमबर नॉट कर लीजे, जो आ रहे है और इस पर आप उनसे, जो एक लाइव नमबर आ रहा है, उस पर नहीं, अभी तो यह प्रोग्राम खतम हो जाएगा, अगर वो दूसरा नमबर है, जो नौट कर लीजे, या दोनों नौट कर लीजे, फिर वो फोन कर ले हमारे डॉक्टर को, लीडी डॉक्टर को, तो रोक संबंधी, कोई भी प्रश्न क्यों ना करना हो आप लोगों को, आप जान सकते हैं, घरेलू उपचार, आप लोग जुड़ सकते हैं, युनानी पद्धिती से, प्राकरतिक चीजों से, बस आप लोगों को एक छोटा सपरियास करना है, इन नमबर्स पर कॉल करना है, ज उसके पाउंडर, प्रमोटर, रिसर्चर हैं, हकीम सुलिमान खान सहाब जी, जो सीधे आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं, इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात कर लेते हैं, स्वागत है मनोज आपका, हालो, हाँ जी, जी मनोज, सवाल कीजिए, मे तरी बेटी है, बारे साल की, ठीक है, हाँ, उसके बाल बहुत जड़ते हैं, हाँ, तो जब कंगी करती हैं, तो बाल बहुत बहुत तूड़ जाते हैं, कहां रहते हैं मनोज भाई आप, मैं उजियानी बताई हूँ, ठीक है, ठीक है, जीन बच्चियों के बच्चों के बाल जाया होते हैं, उनके लिए एक अच्छा इलाज ये है कि नारियल पानी एक रोजा न पिया करें, अगर आपके नारियल पानी मिलता है तो बहुत अच्छा है, रोज एक पिला दिया करी, आप देखेंगे कि बच्ची के बाल समाले नहीं जाते, और उसके बावजूद भी का गौन, रोजाना, आप इन्हें इस्तमाल कराई ये पानी में, दूद में ये नारियल पानी के साथ ही, तो बच्ची का ठीक होना मुम्किन है, नेक्स्ट कॉलर है, रुटेश इन दौर से हमारे साथ स्वागत है आपका, नमस्ते मिनम, जी नमस्कार, मैं हकीम जी से बात जी मुझे, जी आदाब, मैं तो सुन रहा हूँ आपकी बात बताईए, क्या सवाल है, आदाब तकरीबान पांचे साल से मुझे शरीव में काफी एजिंग वगरा होती है, उस मुदलब इस्कीन के प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, ठीक है, वो कुजी बजनी होती है, औ लोपेती है, और सारे इलाज परा दिया लेंगे, मैं ठक गया हूँ, इलाज कराकर, ठीक है, नहीं हम आपको ठकने नहीं देंगे, और यकीन ऐसा इलाज बताएंगे, कि आपको हफते दो हफते में फाइदा हो जाए, और घरे लिए नस्खाए आप लिख लीजे, आपके घ लिजे 100-200 ग्राम खरीड लें बस, इसको साफ सूफ करें, कंकर भी मिले होते हैं, हलका सा भून लें और इसको पौडर बना लें, एक चमच अलसी और आदी चुटकी खाने वाला सोडा, मिक्स करके, रोज खाया करें, एक बार या दो बार, बहुत ज़्यादा प्राबलम है तो दो बार ने तो एक बार काफी है, और ये अलसी और ये खाने वाला सोडा आप शुरू करेंगे, एक खतम होने से पहले आपको फायदा होना मुम्किन हैं, लेकिन वो तब ही जब आप ये घरेलू उपचार अपनाते हैं, बाकी हेल्प लाइन नमबर लगाता है, दर्ष सब्सकार स्पागत है आपका हालो हां जी नाम बताईए कहां से बात कर रहे हैं हालो जी जी फर्माईए इस बात कर रहा हूं बताईए क्या सवाल है आपका कंकरियां हाँ सब्सक्रा निकलती है मतलब हलकी है अच्छा देखिए डेंडरफ अगर होता है तो बहुत आसान इलाज है अगर सर में है कि यह जो घर में महिलाएं घी निकाल लेती है मलाई बचा बचा के पुरानी ओरते तो निकालती थी पता नहीं बच्चीयां निकालती है या नहीं तो जो दूद आता है घर में उसका उसकी वालाई को जमा कर करके वो उसे पर जला के उस आपके हां पता नहीं तो असली घी कहीं भी मिले तो वो रोजाना रात को अपने सर में लगा के और कुछ बांद के सो जाय करें अगर एक हफता करेंगे अगर टेंडर अफ है तो ठीक होना मुम्किन है और अगर सुराइसी से तो उसका आपको इलाज करना पड़ा है सुराइस जी आदाव अदाव अचार मेरे कुछ एंदर मेरे कंपन रहती है चीक है शंभू जी कुछ और भी बताना चाहेंगे कितनी उमर है आपकी मेरी पतास उमर है तो कब से है कंपन ये कंपन बच्पन से आज जयादा होने तक है आप के अश्यक है और पूरी बाड़ी में है या इसा नहीं हातों में ज्यादा बाग्री पूरी में है ऐसे बात करते तो उटों में तो बेरा पूरे शरीर में है ठीक है अब अपनी बीमारी पे तबज्चे दें और देखिए अस्वा गंधा अस्वा गंधा समझ लें आप क्या होता है ये डंडी होती है ये सब को lose लेना है आपको अस्वगंदा 100 ग्राम और कलोंजी 100 ग्राम किरेघा मरत सुगराम और करोंज़ शोगराम कि रावा और हो तो मिलागा बागी तो महीं मिल जाएगा तो इसको पौडर बना लीजे और आधा से एक गिराम एक वक्त में खाईए दूज से खाएं या पिर आप जूज से खाएं और गरीब आदमी है तो पानी से भी ले सकते हैं अगर पानी से लेना पड़े तो एक ही खुराग खाएं दिन म और अगर तूद या जूज से लेते हैं तो दो खुराग भी ले सकते हैं एक एक गिराम लेना है और आपको फाइदा मुम्किन है बताते रही हर महीं ने अगर हमें कॉल नहीं मिल पाता है तो हमारे हेल्प लाइन नंबर पर भी डॉक्टर को सारी रिपोर्ट दे सकते हैं हैं नियुक्षाँ द्घंग आपी पत्नी को अस्तमा की दिक्ट है हां जियां किया उम्र एउनकी उनकी फिफ्टी अर फिफ्टी एट और कोई प्राबलम तो नहीं है ओर कुदिक्ट हैं जिक एक कफ होता है उनको कॊ ऑंका कभन होता है जब दो पहले होता था जीबज कह प प्रेटी पद्मी जेनाब अज़र देखिए एक घरेल नुसका बताता हूं और दवा भी बता दूँगा ताके आपको फाइदा हो सके घरेल नुसका तो यह है के अलसी 100 ग्राम और उन्नाब 100 ग्राम और लिसोडा 100 ग्राम यह 100 ग्राम लें और इसमें 20 ग्राम पीपले जो अपनी घर में पूछिए कर पीपले जानते हैं खर्मशालो में एक चीज घोती पीपले वहालां कि कभी मर्दों को पैचाननी होती है और ओर थो कभी बहुत कम इस्तेमाल करते हैं नोग करनी चाहिए खाट इसका दुख्मन है 20 ग्राम पीपले ले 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 और इनको पाउडर बनाके एक चम्मच सुबा खाली पेट गरम पानी से दे और एक चम्मच रात को ये काफी दिन तक आपको देना पड़ेगा जिसमें 5-6 महीने भी लग सकते हैं इससे ज्यादा भी लग सकते हैं एक महीने दीजे फाइदा नजर आए तो आप एक साल भी ले लेंगें मैं जानता हूँ मरीज की कैफियत को और अगर बाकाईदा वैसे इलाज करें तो माजून आर केर सुबा शाम इसी तरह लेनी है गरम पानी से दूद का और खटी चीजों का सेवन बंद कर दें तो बहुत अच्छा है तो चलिए रामलाल जी आपने अपनी पतनी के लिए जितने भी उप्चार पूछे थे वो बहुत अच्छे से यहाँ पे हकीम साहब ने आपको बता दिये हैं